शम्मानित मुल्क के मालिको मैं बहुत भेच्छू सुमित रतन आज लखनव में लगबग 18 संग्ठनों की बैठक थी सभी संग्ठनों के लोगों ने 9 अक्टूबर को होने वाले राष्ट्री बहुत सम्मेलन को अपना शेहमती पत्र समर्थन दे दिया है आज लखनव बैठक में सभी लोगों के द्वारा सामुहिक लोक तन्त्रिक तरीके से कारिक्रम का अथिती कौन होगा मुक्य अथिती कौन होगा दिक्षा अचारे कौन होगा यह तैह हुआ है कि कम से कम बीस लोगों की एक कोर कमेटी भी बना दी जाए जो सारे कारे करके अन्य लोगों से संपर करके रिपोर्ट हमें करें ऐसा भी आज तै हो गया है मैं आपको बता दूँ हमें 9 अक्टूबर के लिए मानिवर कांसी राम सहाब सांस्कृतिक रेलिएस्टर का अप्रूबल मिल गया है अभी इस्थान किसी और को साथ अगस्त को निधारित की गई है लखनव में जिसमें लखनव के अलग अलग छेतर के लोग उत्तर पिदेश के अलग अलग जंपदों के लोग और अलग अलग संग्ठनों के लोग भाग लेंगे एक समीक्षा बैठक होगी कि अब तक हम लोगों ने क्या किया और क्या क जाएगा इंविटेशन कार्ड डाल दिए गए छपने के लिए हमारे द्वारा पंप्लेट पोस्टर के साथ साथ पंसील के जंडे छोटे जंडे बड़े जंडे पंसील की लड़िया और पंसील के पट्टे इनका लगवग एक लाग से ज्यादा का ओर्डर कर दिया गया है वो बहुत अच्छीगर लगवग 15 दिन के अंदर वो हमारे पास आ जाएंगे हमन धम्मप्रिचार की शामेग्री चाहिए थी वो इस्थानी लोग नहीं मोहिया करा पाए इसलिए बड़े लेविल पर हमने उसकी प्लानिंग की इसके साथ साथ बड़ा कारिकिरम है एक व्यक्ति नहीं कर सकता है इस कारिकिरम के आयोजग लगबग 50 संग्ठन होने वाले हैं 50 संग्ठनों से बारता कर ली गई है बहुत जल्दी अथिती फाइनल करके पॉंप्लेट पोस्टर आपके बीच में आ जाएगा और मैं आपसे निवेदन करता हूं कि बहुत जल्दी उत्तर प्रदेश के प्रतिये जिले में अलग अलग राजियों में सभी लोगों को जोड़ा जाएगा कोडिनेट किया जाएगा मैं चाहता हूं कि आप इस वीडि मेटिंग खतम करके शाड़े आठ बज गए पांच बजे मेटिंग शुरू होई और शाड़े आठ बज गए जो कि मुझे एक एक कमेटी के संगठन के फाउंडेशन के एक बिक्ती की सलह लेनी थी उनके उदगार सुनने थे और इस कारिक्रम को किस तरह से देखते हैं सारी कि प्लानिंग होने के बाद सारे लोग जब विदा हो गए मीटिंग से फिर मैं वहां से आया हूं अम मैं आकर कि मैं अपने कार्याले में आपके दीज रूबरू हूं और सारी जानकाली दे रहा हूं कहने का मतलब लगवक पचास संगठनों से संपर्क हो गया है अथिती तै हो गए हैं मुख्य अथिती तै हो गए हैं बहुत जल्दी उत्तर पिदेश की सरकार के लटनोग प्रिसासन से परमीशन की प्रिकिरिया की टीम बना दी गई है सब काम चल रहा है तेजी से चल रहा ह बस आप लोग 9 अक्टूबर के लिए उत्साहित हो जाईए आप जहां हैं अपने रिष्टदारों से अपने परचित लोगों से अपनी विशाधारा की लोगों से मित्रों से परचित लोगों से जानने वाले लोगों से बात करिए ताकि उन्हें पता चले कि लखनव में उ तिहास बनाया शमराट असो के सपने का भारत बाबा साहब के शपने का भारत और याद रखना 9 अक्टूबर को माने वरकांसी राम साहब का हिस्मृती दिवश है पुनने तिती है निर्वान दिवश है पूरे भाष्ञ प्रदेश के लोग की उत्साहत हैं कि ऐसी तिखी हमें मिली और हम सभी लोग उत्साहत हैं बड़ी ही उत्साह के साथ कारिकरम किया जा रहा है शवी शंगठन अधिक सभीक लोगों को लाने का प्रण करके गए है आज कमिटमेंट करके गए है और शामुहीक एक जो हम लोगों ने मोर्चा बनाया है वो स्मोर्चे का नाम हम लोगों ने रखा है तथागत भगबान बुद्ध एवं आंबेटकरी आंदोलन तथा स्रमण परंपरा से जुड़े संग्ठनों का साजह मोर्चा सारे संग्ठन जो चाहते हैं कि बौध मैं भारत हो जो चाहते हैं कि संब्धान बचे जो चाहते हैं कि बाबा का शपना पूरा हो जो चाहते हैं कि समराट अशोक का भारत बने तो सभी लोग साथ आए अलग-अलग हमने बहुत रहकर देख लिया कुछ नहीं कर पाए इसलिए मैं चाहता हूं सभी संग्ठन आए कुछ लोग लिखि बास बने के दूसरे प्रदेश जिले बाले इससे सीख करके जाएं और वो भी अपने राज्जियों में अपने जिलों में अपनी कमिशनरीयों पर एक बड़ा संभिलन बुला करके बाबा के शपने को पूरा करने का काम करें बहुत-बहुत धन्यवाद आपका बहुत-बह बहुत थे हुं मुझे भी जूम बैठक के लोग इंत्यार मेरा कर रहे हैं LABTOPP पर वो लोगा चुके हैं चूंकि जूम बैठक में आजस्ते खरना है कि क्या क्या हσ 성공िए और जो हमारी core community है वो कैसी होगी यह सारे आज नेड़े हम लोगों रात के बारे वजे तक लेने हैं, ताकि कल हमारी प्रिक्रिया आगे, कल और बहुत शारे काम हैं, तो बहुत बहुत शादुबाद, आनंद करें, मस्त रहें, स्वस्त रहें, और अपना ख्याल रखें, और साथी साथ, 9 अक्टूबर को ना भूले, लोगों तक पहुचाएं, और मैं फिर कल कोई नई जानकारी लेकर के आपके बीच में आता हूँ, और इतना ही नहीं, बाबा साब ने कहा था, क्या कहा था, कि लोगतंत्र में जब भी हम नायक पूज़क हो जाते हैं, तो बोरे दिन आने लगते हैं, हम सब लोगों ने नायक पूजा का मार्ग प्रस कि सारे लोगों की सला ली जाएगी, और सारे लोग इस कारिकरम के आयोजक संगोजक हैं, कोई एक विक्ती नहीं है, और जब एक विक्ती होता है, तो जब कारिकरम सफल ना हो तो उसकी जिम्मेदारी होती है, और जब बहुत सारे लोग होंगे, और कारिकरम अगर सफल नही होगा तो सबकी जिम्नेदारी होगा इसलिए ये विशारधारा की लड़ाई है ये विक्ति की लड़ाई नहीं है और नहीं किसी संगठन की लड़ाई है इमान सम्मान का विशह है नौ अक्टूबर को हमें लखनु के मैदान में एकटा होकर बौधों की ताकत को दिखाना है और बहुत में भारत बनाना है दिख्षा प्रमाडपत्र कैसा होगा जो आप लोगों को दिया जाएगा उसका भी पौपमा तयार हो रहा है सारी टीमें लगी हैं अलग लग लोग लगे हैं बहुत-बहुत मंगल कामना है बहुत-बहुत शादूबाद हमारे इस मैसेश को आप लोगों तक पहुचाएं और 9 अक्टूबर ना भूलें लखनव जरूर आएं चलो लखनव चलो लखनव एक बार हम फिर बाबा का शपनों का भारत अशोक के शपनों का भारत बनाने का संकल्प लेते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत-शादूबाद